सब्सक्राइब कीजिए GyanOK चैनल को और गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोटिफिकेशन पाएँ सबसे पहले और सबसे तेज।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, आज से यानी 17 नवंबर 2021 से ई डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड के बदले एक नई वेबसाइट लॉन्च कर दी गई है। E service U K dot G O V dot in ये वेबसाइट है। इसको आप Apuni Sarkar portal यानी Apuni Sarkar portal के नाम से जानेंगे। और अब ई डिस्ट्रिक्ट के सारे जो डॉक्यूमेंट्स बनते थे इस वेबसाइट पे बनेंगे। तो दोस्तों, आपके लिए खास मैं इस वेबसाइट में सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वेबसाइट पे कैसे आपने एम्प्लॉयमेंट का रजिस्ट्रेशन करना है मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस वेबसाइट पे, इस पोर्टल पे, इस पेज पे आएंगे। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है। यहाँ आपने लॉगिन और रजिस्टर का जो विकल्प है उस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों, यहाँ पे आपको एक लॉगिन बनाना है। तो यहाँ पे don't have an user account sign up पे आपने यहाँ क्लिक कर देना है। और ये यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, जैसे कि आपका ई डिस्ट्रिक्ट पे होता था उसी तरीके से है। तो ये आपने भरना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे या ईमेल पे पासवर्ड आएगा। अगर पासवर्ड नहीं आता है तो आपने क्या करना है, इसमें फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन है, यहाँ पे इसको यूज़ कर देना है और नया पासवर्ड आपने जनरेट कर देना है। तो यूज़र आईडी में आपका मोबाइल नंबर आएगा, पासवर्ड में जो आपने पासवर्ड बनाया है वो आएगा। उसके बाद साइन इन आप करेंगे तो इस तरह से आपका आपका जो इंटरफेस है लैपटॉप का इस तरह से दिखेगा यहाँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें request for a new application का यहाँ पे एक यहाँ पे ऑप्शन है। सर्विसेज में आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी सर्विसेज हैं इस तरीके से यहाँ से। तो हम इसमें एम्प्लॉयमेंट के लिए आपको बताने वाले हैं। तो रिक्वेस्ट ए न्यू एप्लीकेशन पे आपने क्लिक करना है। डिपार्टमेंट यहाँ से चुनेंगे तो डिपार्टमेंट यहाँ पे थोड़ा सा अलग यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जैसे कि पहले एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन का आता था, अब यहाँ पे डायरेक्टरेट ऑफ ट्रेनिंग एम्प्लॉयमेंट का यहाँ पे आ चुका है। सर्विस टाइप में आपने एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट चुनना है और सर्विसेज में आपने एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन चुनना है। अगर आपका करेक्शन का है या रिन्यूअल का है तो दो ऑप्शन नीचे दिए हुए हैं। तो एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन पे आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, प्रोसेस थोड़ा बदल गया है, उसी तरीके का है लेकिन थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो यहाँ पे जो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है वो हमें पहले अपलोड करने हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट है, सबसे पहले यहाँ पे टेंथ की मार्कशीट यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए हमें चाहिए होगी और पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए होगी 200 केबी में। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम फ़ोटो अपलोड करेंगे। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए ये फ़ोटो का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है अपलोड का, इस पर हम क्लिक करेंगे।
और यहाँ से गैलरी से अपनी जो फ़ोटो है हमारी उसको हम सेलेक्ट करेंगे और ओपन कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे फ़ोटो हमारी आ चुकी है। अगर इसको आपने क्रॉप करना है तो यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन भी दिया हुआ है इस तरीके से। तो हम इसको एडजस्ट करके और ओके कर देंगे तो फ़ोटो हमारी आ चुकी है। अब यहाँ पे नीचे हमें जो डॉक्यूमेंट हैं जैसे कि टेंथ का सर्टिफिकेट, डोमिसाइल और हाईएस्ट क्वालिफिकेशन मार्कशीट हमें लगानी है, तो इनकी पीडीएफ लगानी है और 800 केबी तक का होना चाहिए। तो टेंथ की मार्कशीट अपलोड करेंगे इसी तरह अपलोड पे क्लिक करके टेंथ की हमने मार्कशीट यहाँ पे इस तरह से सिलेक्ट करनी है और ओपन कर देनी है। ये फाइल अपलोड हो चुकी है। डोमिसाइल इसी तरीके से अपलोड करेंगे डोमिसाइल पे क्लिक करके, और हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो भी आपकी टेंथ है या ट्वेल्थ है या फिर ग्रेजुएशन आपने कर रखी है या पीजी कर रखा है तो वो आप लगा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शनल जो है डॉक्यूमेंट है जो कि आपके लोकल एड्रेस के लिए है, तो यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं या फिर कुछ और डॉक्यूमेंट जो है आपका वो आप लगा सकते हैं। तो इसे आपने उसके बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ये इस तरह के आप देख सकते हैं न्यू एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन का ये फॉर्म आ जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम डाल देना है इस तरह से, उसके बाद फादर नेम डाल देना है, उसके बाद मदर नेम आप डाल देंगे, उसके बाद जेंडर यहाँ पे है तो जो भी जेंडर आपका है, उसके बाद ईमेल आईडी, उसके बाद marital status, date of birth. अब दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर इसमें कंपलसरी है, पहले आधार नंबर कंपलसरी नहीं होता था। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ आपने देना है यहाँ पे कि आ, क्या आप लगा रहे हैं, इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं हाई स्कूल का सर्टिफिकेट। कास्ट क्या है आपकी, कास्ट यहाँ पे जनरल, एससी, एसटी या ओबीसी पूछ रहा है। हस्बैंड या वाइफ का नाम ये आपने डालना है, अगर अनमेरिड है तो यहाँ पे नहीं पूछेगा। अब दोस्तों रूरल और अर्बन और उसके बाद रिलीजन आपको पूछेगा, रिलीजन क्या है आपका, मोबाइल नंबर, एम्प्लॉयमेंट ऑफिस कौन सा है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट ऑफिस बहुत सारे यहाँ पे आ चुके हैं। अब दोस्तों यहाँ पे लिटरेसी लेवल पूछ रहा है कि आप पढ़े लिखे हैं या नहीं हैं पढ़े लिखे, तो ये दोनों ऑप्शन में से आप कोई सा भी चुन लेंगे। लैंग्वेज क्या है आपकी, बोलचाल की भाषा क्या है, वो सब यहाँ पे है। एक्सपीरियंस है या नहीं, यस और नो, हैंडीकैप यस और नो, एक्स सोल्जर यस और नो, वॉलेंट्री यस और नो जो भी है, और कैरियर काउंसलिंग वगैरह आपको चाहिए या नहीं, यस और नो यहाँ से आप भर सकते हैं। अब आपको आपका अस्थायी पता यानी कि जो आपका अस्थायी पता वर्तमान में जहाँ रह रहे हैं वो आपको डालना है। अगर परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आप वही भर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ जानकारी देनी है आपको स्टेट रेजिडेंस सर्टिफिकेट के बारे में। उसमें सबसे पहले आप लोकल एड्रेस यहाँ से लोकल एड्रेस के लिए आपने क्या लगाया है, voter ID card, passport, ration card, driving licence या कुछ और, उसका आईडी कार्ड का नंबर, फिर आपका परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट नंबर यानी कि आपके डोमिसाइल का नंबर, उसके बाद उसकी सर्टिफिकेट की डेट जारी करने की और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे आपने लगाना है और उसके बाद यहाँ पे आपने नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको दोस्तों एक डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद फ़ीस आपको भर देनी है। तीस रुपये फ़ीस इसकी है दोस्तों। और इस तरह से आप नए पोर्टल पे उत्तराखंड गवर्नमेंट का जो ये नया पोर्टल है Apuni Sarkar portal, इस पे आप जो है अपना एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और अब दोस्तों यूके ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे जो रजिस्ट्रेशन होते थे एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट के वो नहीं होंगे। अब आपको इसी वेबसाइट के माध्यम से एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड अगर आपका कोई कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरीके की एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।